नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल के ऊपर। आज की वीडियो में दोस्तों बात करेंगे बायोफ्यूल प्लांट बिजनेस के बारे में और जानेंगे कि आप अपना एक बायोफ्यूल का प्लांट कैसे लगा सकते हैं, यानी आप बायोडीजल का प्लांट कैसे लगा सकते हैं। इसके लिए आपको कितनी इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी, आपको किस किस चीज़ की रिक्वायरमेंट होगी, आप किस प्रकार से प्लांट लगा सकते हैं और यदि आपको बायोफ्यूल का प्लांट लगाना है तो आप किस किस चीज़ से बायोफ्यूल बना सकते हैं और इसके अंदर आपको किस प्रकार से प्रॉफिट मार्जिन होगा और आप किस प्रकार से लोन ले सकते हैं। इन सब बातों के बारे में डिस्कस करेंगे दोस्तों इस वीडियो के अंदर। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं बायोफ्यूल के बारे में। तो दोस्तों आपको पता है अभी G20 सम्मेलन हुआ था दिल्ली के अंदर और उसके अंदर एक अलायंस बनाया गया था बायोफ्यूल को लेकर और आपको पता है कितने देशों ने उसके अंदर भाग लिया और कितने देश उसके अंदर जोड़े गए हैं। क्योंकि दोस्तों जैसे जैसे प्रदूषण बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे इलेक्ट्रिक व्हीकल और बायोफ्यूल की डिमांड बढ़ती जा रही है। आपको पता है दोस्तों आने वाले कुछ समय के अंदर ही आपको फिफ्टी परसेंट से अधिक व्हीकल या तो इलेक्ट्रिक व्हीकल मिलेंगे या फिर आपको बायोफ्यूल से चलने वाले व्हीकल मिलेंगे। इसलिए दोस्तों आने वाले समय में बायोफ्यूल की बहुत ज्यादा डिमांड है। जैसे जैसे प्रदूषण बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे डीजल पेट्रोल नॉर्मल फ्यूल की गाड़ियां बंद होती जा रही है और बायोफ्यूल और इलेक्ट्रिक व्हीकल बढ़ते जा रहे हैं। दोस्तों आज बहुत सारी छोटी छोटी कंपनियां हैं जो बायोफ्यूल का प्रोडक्शन करती है और धीरे धीरे कंपनी अपना कारोबार बढ़ा रही है। जैसे जैसे दोस्तों डिमांड बढ़ती जाएगी वैसे वैसे इसका business भी बढ़ता जाएगा और लोग अच्छा पैसा बनाएंगे। तो दोस्तों कोई पर्सन जो भविष्य को लेकर अपना एक अच्छा business सेटअप करना चाहता है और अच्छी कमाई करना चाहता है तो वह एक अपना एक बायोफ्यूल का प्लांट लगा सकता है और अच्छा खासा पैसा इस business के अंदर बना सकता है। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों दी आप बायोफ्यूल का प्लांट लगाना चाहते हैं तो इसके क्या क्या फायदे हैं, यानी बायोफ्यूल के क्या क्या फायदे हैं यदि कोई पर्सन बायोफ्यूल यूज करता है या फिर बायोफ्यूल का प्लांट लगाता है। सबसे पहले दोस्तों बायोफ्यूल के फायदे के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों आपको बता दें बायोफ्यूल का प्रोडक्शन नॉर्मल फ्यूल के मुकाबले बहुत ज्यादा कम लागत वाला है, यानी आप थोड़े से पैसे के अंदर बायोफ्यूल का प्रोडक्शन कर सकते हैं। इससे दोस्तों आप कोई भी एग्रीकल्चर वेस्टेज होगा उसका बायोफ्यूल बना सकते हैं, जिससे एग्रीकल्चर के अंदर किसानों को भी लाभ होगा और बायोफ्यूल बनेगा और एनवायरनमेंट को भी कोई भी नुकसान नहीं होगा। और दोस्तों इससे किसी भी व्हीकल का इंजन एक अच्छी एवरेज देता है और जल्दी खराब नहीं होता। और दोस्तों इससे ना कोई प्रदूषण होता ना ही एनवायरनमेंट को किस प्रकार का नुकसान होता। और दोस्तों सबसे बड़ी बात, बायोडीजल या फिर बायोफ्यूल रिन्यूएबल एनर्जी का एक बेस्ट सोर्स है। बायोफ्यूल का इस्तेमाल करता है तो ये सभी फायदे हैं बायोफ्यूल के। अब बात बायोफ्यूल के business की करें, यानी यदि आप बायोफ्यूल का प्लांट लगाते हैं बायोडीजल का तो इससे आपको क्या फायदे होंगे। सबसे बड़े फायदे दोस्तों, सरकार इसके अंदर आपको बहुत बड़ी छूट प्रदान कर रही है, यानी आपकी जीएसटी 5 से 12% तक कम कर दी गई है। दोस्तों आपको बता दें बायोफ्यूल के business के ऊपर सरकार बहुत से प्रकार के लोन भी प्रोवाइड कर रही है। बहुत सारे बैंक आपको आराम से लोन दे देंगे यदि आप बायोफ्यूल का प्लांट लगाते हैं। और दोस्तों इसके अंदर आपको अच्छा प्रॉफिट होता है और इसकी डिमांड बहुत ज्यादा है और आने वाले समय के अंदर दोस्तों इसकी डिमांड और भी ज्यादा होगी। और दोस्तों जैसे जैसे व्हीकल बढ़ेंगे बायोफ्यूल के वैसे वैसे इसकी डिमांड बढ़ती जाएगी, डिमांड बढ़ेगी, सेल बढ़ेगी और अच्छा प्रॉफिट भी बढ़ेगा। और दोस्तों इसका बनाने के लिए इसका रॉ मटेरियल आपको आर बार किसानों से आराम से मिल जाएगा। आप एग्रीकल्चर वेस्ट का इस्तेमाल करके अच्छा बायोडीजल का प्रोडक्शन कर सकते हैं। ऐसे दोस्तों बहुत सारे फायदे हैं। यदि कोई पर्सन बायोफ्यूल का प्लांट एस्टेब्लिश करता है तो आराम से अपना प्लांट एस्टेब्लिश करके अच्छा खासा प्रॉफिट इस बिजनेस के अंदर ले सकता है। अब बात आई दोस्तों, यदि आप बायोफ्यूल का प्लांट लगाना चाहते हैं तो आपको किस किस प्रकार के प्रोडक्ट का इस्तेमाल करें रॉ मटेरियल के तौर पर, यानी आपको कौन कौन से रॉ मटेरियल का इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों आपको बता दें बहुत से प्रकार के ऑयल होते हैं जिनसे आप बायोफ्यूल बना सकते हैं या फिर बायोडीजल बना सकते हैं। जैसे animal fat oil use cooking oil हो गया, कॉटन एसिड ऑयल हो गया, सोया फैटी ऑयल हो गया, सनफ्लावर फैटी ऑयल हो गया, करंजा ऑयल हो गया, नीम ऑयल हो गया, ग्राउंड नट्स ऑयल हो गया, प्लम फैटी ऑयल्स हो गया और गन्ने का वेस्टेज हो गया। यानी गन्ने को जो मिल के अंदर जाता है शुगर के लिए, उसका जो भी वेस्टेज होता है उससे भी आप बायोफ्यूल बना सकते हैं। ऐसे बहुत से प्रकार के ऐसे एग्रीकल्चर वेस्टेज होते हैं और आपके घरेलू उपयोग में भी जो वेस्टेज होते हैं उनसे आप आराम से बायोडीजल का प्रोडक्शन कर सकते हैं। इससे अलग दोस्तों और भी बहुत सारे वेस्टेज होते हैं जिनसे आप बायोफ्यूल आराम से बना सकते हैं सस्ते रेट में और अच्छे रेट में सेल करके अच्छा मुनाफा ले सकते हैं। अब बात है दोस्तों दी आप बायोफ्यूल का प्लांट लगाना चाहते हैं तो आपको किस किस चीज की रिक्वायरमेंट होगी, आपको कितनी इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी, आपको कौन कौन सी मशीनों की रिक्वायरमेंट होगी। तो दोस्तों दी सबसे पहले रिक्वायरमेंट्स की बात करें तो दोस्तों आपको बता दें आपके पास कम से कम एक करोड़ से डेढ़ करोड़ के बीच इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए यदि आप एक बैच का पांच हजार लीटर बायोफ्यूल बनाना चाहते हैं, यानी एक बैच का हिसाब से पांच हजार लीटर का एक प्लांट लगाना चाहते हैं, आपको आपको प्लांट लगाना है तो आपको कम से कम एक करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी। ठीक है दोस्तों, उसके बाद दोस्तों आपको कम से कम छह हजार से दस हजार स्क्वायर फीट के अंदर स्पेस चाहिए, यानी जमीन चाहिए। उसके बाद दोस्तों आपको बहुत से प्रकार की मशीनें चाहिए। दोस्तों हम आपको बता देंगे मशीनें कहाँ से खरीदनी है, कैसे आपको प्लांट स्टैब्लिश करना है, वो वीडियो में आगे आपको बता देंगे। उसके बाद दोस्तों आपको जीएसटी नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर और बहुत सारे लाइसेंस लेने पड़ेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको अच्छा वर्कर का स्टाफ चाहिए, जिसके अंदर दोस्तों आपको आर एन डी सेंटर के लिए स्टाफ भी चाहिए, आपको अलग अलग एम्प्लॉय चाहिए, आपको मैनेजर चाहिए, बहुत से प्रकार का स्टाफ आपको जरूरत पड़ेगी। तो आपको सभी प्रकार का स्टाफ हायर करना पड़ेगा, क्लीनिंग से लेकर मैनेजिंग तक आपको स्टाफ हायर करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों आपको उसके बाद दोस्तों आपको अच्छा इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन चाहिए, सभी प्रकार की मशीनें चाहिए, अच्छी वाटर की फैसिलिटी चाहिए और आपका जो भी स्पेस है वो ऑन रोड होना चाहिए। इन सभी चीजों के साथ दोस्तों आप बायोफ्यूल का प्लांट लगा सकते हैं पांच हजार लीटर की पर बैच के हिसाब से। ठीक है दोस्तों, आपको दिन के अंदर दो से तीन बैच निकालने हैं तो आपको पर डे के हिसाब से पंद्रह हजार से बीस हजार लीटर के बीच आराम से प्रोडक्शन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आपको ये सभी चीजों की रिक्वायरमेंट होगी। अब बात आएगी दोस्तों जी, आप बायोफ्यूल का प्लांट लगाना चाहते हैं तो आपको इन्वेस्टमेंट कितनी करनी पड़ेगी या फिर किस चीज के ऊपर करनी पड़ेगी। तो दोस्तों आपको बता दें इन्वेस्टमेंट की बात करें तो दोस्तों मान लो आपके पास खुद की जमीन है या आप जमीन किराए पर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको सभी मशीनें खरीदनी है। दोस्तों बहुत सी प्रकार की मशीनें और टैंक्स की रिक्वायरमेंट होती है बायोफ्यूल प्लांट के अंदर। वो दोस्तों आपको ऑनलाइन मिल जाएगी, आपको सेकंड हैंड भी मिल जाएगी, आपको ओरिजिनल नई भी मिल जाएगी। आप ऑनलाइन चेक करेंगे आपको बहुत सारे डीलर मिलेंगे जो आपको पूरा प्लांट भी एस्टेब्लिश करके देंगे। हम दोस्तों कुछ अच्छे डीलर के जो मैन्युफैक्चरिंग ऑपरेट करते हैं या फिर मैन्युफैक्चर जो भी प्लांट एस्टेब्लिश करते हैं उनके नंबर आपको दे देंगे, आप डायरेक्ट उनसे कॉन्टेक्ट करके अपना प्लांट एस्टेब्लिश करवा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको कंस्ट्रक्शन करवाना है, कुछ आपको ऑफिस बनाना है, बाउंड्री निकलवानी है, ऐसे कुछ आपको कंस्ट्रक्शन करवाना है। उसके बाद दोस्तों आपको लाइसेंस लेने पड़ेंगे, रजिस्ट्रेशन नंबर करवाना पड़ेगा, जीएसटी नंबर लेना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों आपको इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन लेना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों आपको इंटीरियर सेट करवाना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों आपको वाटर सप्लाई, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन और सभी चीजें आपको मैनेज करनी पड़ेगी। और सबसे लास्ट में दोस्तों आपको खरीदना पड़ेगा स्टॉक, यानी आपको रॉ मटेरियल खरीदना पड़ेगा। आपको किसानों से डायरेक्ट जाकर उनके खेतों से रॉ मटेरियल उठाना पड़ेगा और उसको अपने प्लांट के अंदर या फिर अपने स्टॉक के अंदर लगाना पड़ेगा। उसके लिए उसके बाद दोस्तों आपको खरीदने पड़ेंगे व्हीकल। व्हीकलों के लिए भी दोस्तों आपको अच्छी इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी। आप रेंट पर भी ले सकते हैं और अपने खरीद भी सकते हैं। तो सभी चीजों के लिए दोस्तों आपको इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी। तो दोस्तों आपके पास कम से कम एक से डेढ़ करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए। यदि आप पांच हजार लीटर पर बैच के हिसाब से बायोडीजल का प्लांट लगाना चाहते हैं तो आपको इतनी इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी। उसके बाद दोस्तों आप अपना business सेटअप कर सकते हैं। वो दोस्तों हम आपके आगे बताते हैं कैसे आपको लोन लेना है। बात आती है दोस्तों स्पेस की यानी जमीन की। तो दोस्तों आपको बता दें आपके पास कम से कम छह हजार से दस हजार स्क्वायर फीट जमीन होनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों आप जहाँ भी प्लांट लगाएंगे वो आपको अलग अलग चीजों के लिए अलग अलग स्पेस की रिक्वायरमेंट होगी। आपको रॉ मटेरियल भी रखना है, आपको प्लांट भी एस्टेब्लिश करना है, आपको व्हीकल भी खड़ी करने हैं, आपको ऑफिस भी बनाना है, आपको वर्कर के लिए अलग अलग क्वार्टर भी बनाने हैं। ऐसे बहुत सारी चीजें आपको बनानी पड़ेंगी। तो आपके पास कम से कम छह हजार से दस हजार स्क्वायर फीट स्पेस होना चाहिए। और ध्यान रखें दोस्तों आपकी स्पेस एग्रीकल्चर लैंड है तो आप उसे नॉन एग्रीकल्चर लैंड के अंदर कन्वर्ट करवा लें। आपकी जमीन ऑन रोड होनी चाहिए, ग्रीन बेल्ट के अंदर हो तो उसको चेक कर सकते हैं। यदि आप ग्रीन बेल्ट के अंदर आते हैं तो उसे ध्यान रखें कि उसके ऊपर कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, ऑब्जेक्शन है तो आप उसे सोल्व भी करवा सकते हैं। जमीन के ऊपर किसी प्रकार का केस नहीं होना चाहिए। ऐसे बहुत सारी चीजों चीजों को देखकर ही आप जमीन सिलेक्ट करें और उसके बाद ही अपना बायोफ्यूल का प्लांट एस्टेब्लिश कर सकते हैं। अब बात है कि दोस्तों यदि आप बायोफ्यूल का प्लांट लगाना चाहते हैं तो आपको किस किस प्रकार की मशीनों की रिक्वायरमेंट होगी, कहां से आपको मशीनें खरीदनी है। तो दोस्तों हमने आपको पहले भी बता दिया, आप जब ऑनलाइन सर्च करेंगे बायोडीजल प्लांट अलग अलग टाइप की मशीनें सर्च करेंगे तो आपको वहां पूरा एस्टेब्लिशमेंट मिल जाएगा। फिर दोस्तों आप उनसे कांटेक्ट करें, फिर वहां आप जाएं और पहले उनका प्लांट चेक करें, फिर आप उन्हें कांटेक्ट करके उनसे आप अपना प्लांट एस्टेब्लिश करवा सकते हैं और फिर अपना प्रोसेस आगे बढ़ा सकते हैं। दोस्तों आपको छोटी सिटी के अंदर ये प्लांट नहीं मिलेगा, आपको अच्छी सिटी के अंदर ही ये मशीनें मिलेंगी। इसलिए दोस्तों आप ऑनलाइन चेक करें, फिर आप वहां से मशीनें खरीद कर बायोफ्यूल का प्लांट लगा सकते हैं और अच्छी कमाई इस business के अंदर कर सकते हैं। अब बात आई दोस्तों यदि आप बायोफ्यूल का प्लांट लगाना चाहते हैं तो आपको किस प्रकार के लाइसेंस या फिर रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट होगी। तो दोस्तों जैसे हमने आपको पहले बताया, आपके पास सबसे पहले रजिस्ट्रेशन नंबर, जीएसटी नंबर होना चाहिए। उसके बाद आपको पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से दोस्तों आपको मंजूरी लेनी पड़ेगी, एनओसी बनवानी पड़ेगी। वहां से आपको लोकल अथॉरिटी यानी म्युनिसिपल डिपार्टमेंट से एनओसी लेनी पड़ेगी, आपको पीसो डिपार्टमेंट से एनओसी लेनी पड़ेगी। ऐसे बहुत से प्रकार से आपको ऐसे बहुत से प्रकार के डिपार्टमेंट से आपको एनओसी बनवानी पड़ेगी, रजिस्ट्रेशन नंबर, लाइसेंस सब कुछ लेना पड़ेगा। दोस्तों सब प्रकार की एनओसी और लाइसेंस हमने हमारी वेबसाइट के ऊपर बताई है, वहाँ डायरेक्ट आप जाकर चेक कर सकते हैं और कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं वो प्रोसेस भी है वहाँ, तो आप वहाँ से डायरेक्ट चेक कर सकते हैं कैसे आप बायोफ्यूल प्लांट के लिए अपनी एनओसी बनवा सकते हैं। अब बात है दोस्तों, यदि आप बायोफ्यूल प्लांट लगाना चाहते हैं तो आपको इसके अंदर किस प्रकार से प्रॉफिट मार्जिन होगा। तो दोस्तों यदि आप प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो आपको अप्रोक्सली पर लीटर के हिसाब से 15% यानी 15% के हिसाब से प्रॉफिट मार्जिन आराम से हो जाएगा, यानी 5 रुपए प्रति लीटर के हिसाब से आपको प्रॉफिट मार्जिन होगा। और यदि आप दोस्तों एक बैच में 5000 लीटर बायोडीजल बनाते हैं या फिर बायोफ्यूल बनाते हैं तो आपको एक बैच में पच्चीस हजार रुपए के आर पार प्रॉफिट हो जाएगा। और एक, एक दिन में दोस्तों आप कम से कम दो बैच निकालते हैं पाँच पाँच हजार लीटर के, तो आपको पचास हजार रुपए के हिसाब से पर डे के हिसाब से प्रॉफिट हो जाएगा। और बात करें दोस्तों 25 दिन के प्रॉफिट की, तो आप बारह लाख पचास हजार रुपए का प्रॉफिट इस business से 25 दिन में निकाल सकते हैं अप्रोक्सीमेटली। आप ज़्यादा भी निकाल सकते हैं, यदि आप 3 बैच चला रहे हैं तो आपको ज़्यादा होगा, आप एक बैच चला रहे हैं तो आपको कम होगा। वो आपके ऊपर डिपेंड है कि आप किस प्रकार से अपनी मशीनें चला रहे हैं, किस प्रकार से वर्कर का इस्तेमाल कर रहे हैं, किस प्रकार से आप अपना business आगे बढ़ा रहे हैं। तो दोस्तों ऐसे आप अपना बायोफ्यूल के अंदर अपना business सेटअप करके अच्छा प्रॉफिट ले सकते हैं। दोस्तों आपको बता दें, यदि आप अपने बायोफ्यूल प्लांट को आगे लेके जाना चाहते हैं तो दोस्तों आप अपने बायोफ्यूल की मार्केटिंग करें। जगह जगह दोस्तों पेट्रोल पंप या फिर अलग अलग जगह आप अपनी मार्केटिंग कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है ऑनलाइन ऑफलाइन किस प्रकार से आप मार्केटिंग करना चाहते हैं, वहाँ से आप मार्केटिंग करें, फिर आपकी सेल बढ़ेगी, सेल बढ़ेगी तो प्रॉफिट बढ़ेगा। ठीक है दोस्तों, छोटी सी इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट आप मार्केटिंग के ऊपर लगाकर अच्छा पैसा इस business के अंदर बना सकते हैं। अब सबसे जरूरी बात दोस्तों, यदि आप 1 से 1.5 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपको कुछ लोन की रिक्वायरमेंट भी होगी। तो दोस्तों आपको बता दें, ये एक ऐसा business है जिसके ऊपर आराम से गवर्नमेंट बैंक लोन आपको प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि दोस्तों ये एक एनवायरनमेंट फ्रेंडली प्रोडक्ट है तो इसके ऊपर लोन आराम से हो जाएगा। आप अपने प्लांट की सभी मशीनों की कोटेशन लें, सब कुछ की कोटेशन बनवाएं, फिर आप बैंक से कांटेक्ट करें। आप किसी बैंक के अंदर जाएंगे वहाँ से आपको लोन, लोन मिल जाएगा। दोस्तों यदि आप अलग-अलग बैंक के अंदर जाएंगे तो आप प्राइवेट बैंक के अंदर भी जा सकते हैं, आप गवर्नमेंट बैंक के अंदर भी जा सकते हैं, आपको आराम से वहाँ से लोन मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों पहले आपको कोटेशन बनवानी है, सभी चीज़ें आपको प्रोसेस पूरा करना है, सभी डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए, तभी आपका लोन पास होगा, वरना दोस्तों लोन पास नहीं होगा। इसलिए सभी चीज़ें तैयार करके ही आप लोन के लिए अप्लाई करें, जिससे आपको लोन मिल जाए और आपके ऊपर से जो भी पैसे का बोझ है वो कम हो जाए, आप आराम से अपना business स्टैब्लिश कर सकें। तो दोस्तों ऐसे आप अपना एक बायोफ्यूल प्लांट लगा सकते हैं। आने वाले भविष्य के अंदर business बहुत ज़्यादा चलेगा और इस business के अंदर आप अच्छे पैसे बना सकते हैं। दोस्तों यदि आप इस business के बारे में और ज़्यादा विस्तार से पढ़ना चाहते हैं या फिर आपको वीडियो के अंदर कुछ समझ नहीं आया तो आप हमारी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। और यदि आपका इसके बारे में कोई भी सवाल या फिर क्यूरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। और यदि हमारे चैनल पर नए हैं और किसी भी business से संबंधित जानकारी लेना चाहते हैं या फिर scheme से संबंधित जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।